दोस्तों, आज हम बात करेंगे UPMRC office assistant HR के पोस्ट के बारे में, जो कि 2024 में जिसकी vacancy आई है। तो इस पोस्ट का जो पोस्ट कोड है वो एन ई ज़ीरो फाइव है और इसका सिलेक्शन प्रोसीजर दो पार्ट में होगा। सबसे पहले आपका रिटन एग्जाम होगा, देन उसके बाद से आपका document verification and medical examination होगा। देन रिटन टेस्ट पे हम आते हैं तो रिटन टेस्ट में आपको 140 क्वेश्चंस मिलेंगे और उसमें 140 मार्क्स का होगा, यानी कि हर एक क्वेश्चन एक एक मार्क्स का होगा और इसमें वन थर्ड जो है निगेटिव मार्किंग है। अब सब्जेक्ट्स की बात करते हैं तो सबसे पहले आपका इंग्लिश लैंग्वेज आएगा, देन उसके बाद से जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन आएंगे, logical ability, quantitative aptitude and human resource management. तो सबसे पहले हम ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट के बारे में बात करेंगे कि किस तरह से हमें इस सब्जेक्ट को तैयार करना है। तो हमने UPMRC की ऑफिशियल वेबसाइट से इसका सिलेबस डाउनलोड किया है, जिसमें कि आठ टॉपिक दिखा रहा है। तो दोस्तों, अब हम लोग बात करते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट कि किस तरह से हमें इसकी प्रिपरेशन करनी है और किस तरह से हमें इसकी स्ट्रेटजी बनानी है। तो सबसे पहला टॉपिक है कि आ, हम अपना जो भी टॉपिक होगा, जैसे कि जो भी हमारा सिलेबस होगा, लाइक ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, जैसे यहाँ पे हमने टाइप कर दिया ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, जब इसको हम सर्च करते हैं यहाँ पे देख सकते हैं कि एक जो चैनल है जिसमें कि उनतीस वीडियो पड़ी हैं, उसमें आपको जो है वो स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें जो है इसमें सिखाई गई हैं। तो इसकी जो लिंक है मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, तो वहाँ से जाके आप यहाँ से आराम से पढ़ सकते हैं। कि इसके अलावा आप ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट की जो बुक है वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि आपको पीडीएफ फॉर्म में मिल जाएगी। तो यहाँ से आपको डाउनलोड करने के बाद जब हम इसको ओपन करते हैं तो यहाँ पे आप जब देखते हैं तो यहाँ पे पूरी बुक जो है वो आपके सामने आ जाती है। बट आपको देखना है कि जो जो टॉपिक एग्ज़ाम में पूछे जाएंगे उसी से रिलेटेड जो है वो आपको पढ़ना होगा। देन दूसरी स्ट्रेटजी है कि आप मेटा एआई, जो कि व्हाट्सएप का एक नया फीचर आया है, उसका इस्तेमाल कर सकते हैं और जो भी आपको टॉपिक पूछना है या जो भी आपको जानना है उसके तुरंत क्विक रिजल्ट आपको मिल जाते हैं। तो जैसे कि मैं व्हाट्सएप में आता हूँ तो यहाँ पे जो है प्लस साइन के ऊपर जो है वो सर्कल बना है, तो यहाँ पे जब मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप कोई भी चीज़ सर्च करेंगे तो उसके बारे में आपको तुरंत जो है वो रिज़ल्ट मिल जाते हैं। जैसे कि हमें सर्च करना है कि ह्यूमन रिसोर्स, या फिर मैं कुछ और सर्च करता हूँ जैसे कि एम एस ऑफिस, तो एम एस ऑफिस के बारे में जैसे मुझे सर्च करना है, देन क्विक जो है रिस्पॉन्ड आपको यहाँ पे मिलता है। तो ये सारी डिटेल जो है आपको शॉर्ट में और बहुत ही जल्दी आपको मिल जाती है। एंड उसके बाद से थर्ड स्ट्रेटजी है कि जो भी हमारे एम सी क्यूज़ हैं, अगर हमें एच आर के एम सी क्यूज़ कहीं से मिल जाते हैं तो हम उसको डाउनलोड कर लेंगे, या फिर अदर पोस्ट के जो भी हमारे मेट्रो के आए हुए हैं, जैसे कि LMRC के जो भी अदर पोस्ट के जो भी हमारे पेपर्स हैं उसको भी हम लोग डाउनलोड कर लेते हैं।
तो दोस्तों ये वेबसाइट है जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे दी है, तो यहाँ पे जाके आप इसके प्रीवियस ईयर के जो भी अदर पोस्ट हैं उसकी जो है आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं और वहाँ से जाके आप इसके नॉन टेक्निकल के जो भी क्वेश्चंस है उसको आप आराम से सॉल्व कर सकते हैं।
जैसे कि मैंने यहाँ पे जूनियर इंजीनियर सिविल का जो है पेपर पहले से डाउनलोड करके रखा था, तो यहाँ पे देखिए ऊपर के जितने भी पार्ट है वो सारे टेक्निकल पार्ट हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ। बट अब आप नीचे जाएंगे जब, तो यहाँ पे जो भी नॉन टेक्निकल के जो क्वेश्चंस हैं वो आपको आसानी से मिल जाएंगे। यहाँ पे आप देखिए कि जो भी क्वेश्चंस हैं हमारे रीजनिंग के, वो यहाँ पे देखिए सारे लिखे हुए हैं। तो आप यहाँ से लेवल समझ सकते हैं कि किस तरह के हमारे क्वेश्चंस आने वाले हैं और किस तरह से सारी प्रिपरेशन हमें करनी है। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के जो है क्वेश्चंस यहाँ से आपको मिल जाएंगे। तो इसकी जो पीडीएफ होगी उसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, तो वहाँ से जाके आप इन पेपर्स की जो पीडीएफ है उनको डाउनलोड कर सकते हैं। और इसके अलावा भी जो भी टॉपिक्स हैं, जितने भी जनरल अवेयरनेस से रिलेटेड हैं, तो उसको आप जो है यूट्यूब पे भी सर्च कर सकते हैं, क्योंकि बेसिक क्वेश्चंस आने वाले हैं, ज़्यादा हार्ड क्वेश्चंस नहीं आएंगे। तो अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है इसके प्रिपरेशन से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं, और कोई भी डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। आपको वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो आप अपने दोस्तों को भी शेयर कर सकते हैं जो Office Assistant HR की प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो जल्दी मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।